हिंदी सिनेमा का वो अभिनेता जो अपने आप में सिनेमा का महाविद्यालय कहलाए, कैरियर में तीन कल्ट क्लासिक फ़िल्में की जिन्हें लोग आज भी नहीं भूल पाए हैं। परफेक्शन ऐसा कि एक छोटे से सीन के लिए भी उन्होंने 104 रिटेक दिए थे, क्योंकि वो अपनी फ़िल्मों में हर चीज़ परफेक्ट देखना चाहते थे। एक दिन तो उन्होंने शाम पाँच बजे शुरू की और रात के बारह बजे तक एक ही सीन की प्रैक्टिस करते रहे। फिल्मी दुनिया की वो जानी मानी हस्ती, टैलेंट का महाविद्यालय कहे जाने वाले अभिनेता कोई और नहीं बल्कि GURU DUTT थे। उनकी आइकॉनिक फ़िल्मों से जुड़ी कई ऐसी कहानियाँ हैं जिन्हें सुनकर लोगों के लिए यकीन करना मुश्किल हो जाता है। अपने कैरियर में उन्होंने साहिब बीबी और गुलाम, प्यासा और कागज़ के फूल जैसी कई ऐसी दमदार फ़िल्म की थी जिन्हें टेक्स्ट बुक का दर्जा मिला है। वो actor होने के साथ साथ बतौर director भी अपने काम को लेकर काफ़ी मशहूर थे। एक्टिंग और डायरेक्शन में खूब वाहवाही लूट चुके GURU DUTT ने एक्टिंग में हाथ आजमाने से पहले बतौर कोरियोग्राफर काम कर रहे थे। साल 1946 में प्रभात स्टूडियो की एक फ़िल्म आई थी जिसका नाम था हम एक हैं। इस फ़िल्म में GURU DUTT ने बतौर कोरियोग्राफर अपनी फिल्मी पारी की शुरुआत की थी। इसके बाद अभिनेता को फ़िल्म में एक्टिंग करने का सुनहरा मौका भी मिला। साल उन्नीस सौ इक्यावन में उन्होंने देवानंद की फ़िल्म बाजी में भी काम किया। इस फ़िल्म के बाद उनकी एक्टिंग की गाड़ी निकल पड़ी थी। GURU DUTT अपने परफेक्शन के लिए खास तौर पर जाने जाते थे। अपनी फ़िल्म प्यासा के लिए उन्होंने एक सीन के लिए 104 रिटेक दिए थे। फ़िल्म प्यासा के सिनेमेटोग्राफर बीके मूर्ति ने अपने एक इंटरव्यू में खुद इस बात का खुलासा किया था कि जूनियर आर्टिस्ट के साथ कुछ सीन शूट किए जाने थे, लेकिन वो सीन ठीक ढंग से शूट नहीं हो रहे थे। इस एक सीन के लिए उन्होंने शाम के पाँच बजे से रात के बारह बजे तक शूटिंग की थी। खुद इस छोटे से सीन के लिए उन्होंने 104 retakes दिए थे। इसके बाद अगले दिन फिर से इसी सीन से शूट शुरू हुआ और GURU DUTT ने पहले ही टेक में वो सीन ओके कर दिया। बाद में उनकी ये फ़िल्म कल्ट क्लासिक साबित हुई। आपको बता दें कि GURU DUTT ने अपने एक्टिंग में लोहा मनवाने के बाद साल उन्नीस सौ इक्यावन में बतौर director अपने करियर की शुरुआत की थी। इस फ़िल्म में देवानंद और गीता दत्त लीड रोल में नज़र आए थी।
गीता बाली।
उनके डायरेक्शन बनी ये पहली फ़िल्म ही ज़बरदस्त हिट साबित हुई थी। इसके बाद GURU DUTT ने सीआईडी में वाहिदा रहमान को पहली बार कास्ट किया। फिर क्या था, उन्होंने क्लासिकल सिनेमा की झाड़ी लगा दी थी।